प्रिय छात्रों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ मैथ के प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन के प्रश्न संख्या तीन के भाग संख्या छः से लेकर भाग संख्या दस तक सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या तीन है एक एपी में, और इस प्रश्न में कुल दस भाग था, जिसमें से हमने भाग संख्या एक से लेकर भाग संख्या पाँच तक सॉल्व करवा दिया है। इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, भाग संख्या छः से लेकर भाग संख्या दस तक सॉल्व करेंगे। अगर आप लोगों ने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो पहले जाकर उस वीडियो को देखिए, उसके बाद इस वीडियो को देखिएगा तो समझ में ज़्यादा आएगा। ठीक है, चलिए हम लोग शुरू करते हैं भाग संख्या छः से। भाग संख्या छः में कह रहा है ए बराबर दो, डी बराबर आठ और एस एन बराबर नब्बे दिया है, एन और ए एन ज्ञात कीजिए। ठीक है, यहाँ प्रथम पद ए का मान दिया है दो, सार्वंतर यानी डी का मान दिया है आठ, एस एन यानी सभी पदों का योग कितना दिया है नब्बे दिया है। हमें ज्ञात करना है एन का मान, यानी कि नंबर ज्ञात करना है। ठीक है, कि उस एपी में कितना नंबर है और ए एन का मान यानी कि अंतिम पद कितना है। ठीक है, तो हमने आपको बताया था कि ए एन या एस एन दोनों में से अगर कोई भी चीज़ दिया हुआ रहता है तो पहले हम उसी से आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ क्या दिया हुआ है, यहाँ दिया हुआ है एस एन का मान नब्बे। ठीक है, तो इसी से हम लोग आगे बढ़ेंगे। लिखेंगे हल भाग संख्या छः में दिया है, क्या दिया है, ए बराबर दो, ए बराबर दो, डी बराबर कितना है आठ, एस एन कितना दिया है नब्बे। ठीक है, क्या निकालना है, एन का मान निकालना है और क्या निकालना है, ए एन का मान निकालना है, ए एन का मान निकालना है। ठीक है, तो ये चीज़ दिया हुआ है तो इसी से हम लोग आगे बढ़ेंगे। ठीक है, लिखेंगे एस एन बराबर क्या होता है इसका फॉर्मूला, एन बटा दो, दो ए प्लस एन माइनस एक गुने डी, यही होता है ना। ठीक है, ये कितना दिया गया है, तो ये दिया गया है नब्बे। ठीक, अब देखिए एन का मान कितना है, तो एन का मान हमें नहीं पता है तो इसके जगह पर एन ही रहने देंगे। एन बटा दो, दो गुने ए का मान कितना है दो, प्लस है तो प्लस, एन का मान नहीं पता है गुने डी का मान कितना है आठ।
ठीक, तो एन बटा दो, अब देखिए दो दूना क्या हो जाएगा, दो दूना चार, प्लस है तो प्लस, ठीक, इससे गुना करेंगे दोनों में, ठीक है, तो आठ से जब एन में गुना करेंगे तो ये हो जाएगा आठ एन माइनस आठ एकम आठ बराबर नब्बे। तो एन बटा दो, देखिए आठ एन पहले लिख लेंगे और माइनस का आठ है और प्लस का चार है, ठीक है, तो बड़े वाले में से छोटे वाले को घटा देंगे और बड़े वाले का चिन्ह लिख देंगे, ठीक है। तो आठ में से चार माइनस करेंगे क्या आएगा, चार आएगा, बड़े वाले में माइनस लगा हुआ है इसलिए यहाँ माइनस लगा देंगे, बराबर नब्बे, ठीक। अब देखिए एन बटा दो, इसके बाद देखिए दो से ए भी कट रहा है और दो से ए भी कट रहा है, ठीक, तो हम चाहें तो यहाँ दो कॉमन ले सकते हैं, ले सकते हैं ना, तो यहाँ दो कॉमन ले लेते हैं। चलिए तो इसमें क्या बचेगा, चार एन और इसमें क्या बचेगा, दो बराबर नब्बे, इससे ए कैंसिल हो जाएगा। अब इसको गुना कर देंगे, चार एन में एन से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार एन स्क्वायर, चार एन स्क्वायर, ठीक है, दो से एन में गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दो एन, ठीक, बराबर के बाद क्या है, नब्बे है, यदि हम इसको बराबर से पहले लेकर आएँ तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का नब्बे हो जाएगा ना, इसका चिन्ह बदल जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, बराबर शून्य, ठीक। अब देखिए अब यहाँ दो से फिर ए भी कट रहा है, दो से ए भी कट रहा है और दो से ए भी कट रहा है, ठीक है ना, तो यहाँ आप चाहें तो दो कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर भी यदि आप दो कॉमन नहीं लेते तो दो से इसका गुना हो जाता, नब्बे दूना क्या हो जाता, एक सौ अस्सी हो जाता, ठीक है। फिर इसके बाद एन से इसमें गुना कर लेते और चार कॉमन ले लेते, फिर भी आपका आंसर आ जाता, कोई दिक्कत नहीं होता, ठीक है। यहाँ फिर हम लोग क्या करेंगे, दो कॉमन ले लेंगे, कॉमन नहीं लेंगे फिर भी काम होगा, लेकिन सवाल थोड़ा लंबा बन जाएगा, ठीक है। तो जब दो कॉमन लेंगे तो इसमें क्या बचेगा, दो एन स्क्वायर, इसमें क्या बचेगा एन, और इसमें पैंतालीस दूना ना नब्बे, यानी कि पैंतालीस बराबर शून्य, ठीक। यानी दो एन स्क्वायर माइनस का एन माइनस का पैंतालीस बराबर शून्य ऊपर चला जाएगा और एक गुना में है तो ये आ जाएगा नीचे, ठीक है। फाइनल क्या हो जाएगा, शून्य, ठीक है। ऊपर शून्य होता है और नीचे कोई भी अंक होता है तो क्या होता है, उसका मान शून्य ही होता है, ठीक है ना। चलिए अब हमें क्या करना है, अब हमें इसका गुणनखंड करना है, ठीक। चलिए एक बार और लिख लेते हैं, दो N square minus N minus पैंतालीस बराबर शून्य, ठीक। अब गुणनखंड करने का तरीका क्या होता है, तो फर्स्ट वाले के साथ जो अंक होता है और लास्ट वाले के साथ जो अंक होता है उस दोनों का गुना कर देते हैं, ठीक है।
तो पैंतालीस में दो से गुना करेंगे, क्या हो जाएगा? पैंतालीस दूना नब्बे हो जाएगा। कितना हो जाएगा? नब्बे। और इसका गुणनखंड करेंगे, ठीक है, दो से पैंतालीस दूना नब्बे, तीन से पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है, फिर तीन से तो तीन पचे पंद्रह, ठीक। अब मेरे पास जो अंक है दो तीन तीन और पाँच, ठीक है, तो इसी से क्या लाना है, ये बीच वाला पद लाना है, ठीक है, जोड़कर या घटाकर, ठीक। तो देखिए दो पंचे क्या आया, दस आया ना, और तीन तिया नौ, तो दस में से यदि हम नौ को घटा दें तो क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा, आ जाएगा ना। लेकिन हमें क्या लाना है, हमें लाना है माइनस का एक, क्योंकि इसके साथ कोई अंक नहीं है, तो यहाँ क्या छुपा हुआ है, तो एक छुपा हुआ है, ठीक। तो हमें लाना है माइनस का एक, एक ऐसे आएगा, तो इसको माइनस में कर देंगे और इसको प्लस में कर देंगे। अब देखिए दस में से नौ को घटा देंगे, क्या आएगा, एक, और बड़े वाले में माइनस लगा हुआ है इसलिए यहाँ माइनस लगा देंगे, तो क्या आ गया, माइनस का एक आ गया, ठीक है ना, यानी माइनस दस और प्लस नौ, ठीक। ये जो संख्या है ये क्या है, परफेक्ट संख्या है ए, हमारे इस सवाल के लिए, ओके। और गुना करेंगे तो देखिए माइनस दस गुने नौ, क्या दस नौ नब्बे, और माइनस प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस का नब्बे भी हो जाएगा, है ना। यहाँ हमने माइनस छोड़ दिया था, माइनस पैंतालीस में यदि हम दो से गुना करेंगे तो माइनस का ही नब्बे आएगा, है ना। चलिए तो पहला अंक जैसे है वैसे ही लिखेंगे, दो एन स्क्वायर, और लास्ट में जैसे है वैसे ही लिखा जाएगा, इस पद को तोड़ देना है, ठीक है ना, इसको बोलते हैं मध्य पद विभाजन विधि, ठीक। तो ये हो जाएगा माइनस का दस एन प्लस का नौ एन माइनस का पैंतालीस जैसे है वैसे ही लिखेंगे, बराबर शून्य। अब देखिए एक दो तीन चार पद हो गया, पहले कितना था, एक दो तीन पद था, ठीक। अब चार पद में दो पद को अलग कर लेंगे और दो पद को अलग कर लेंगे, फिर कॉमन लेंगे, ठीक, इसमें कॉमन लेंगे। अब देखिए कॉमन कैसे लेते हैं और क्या लेते हैं इसको भी मैं आपको समझा ही देता हूँ, ठीक है। क्या है, दो एन स्क्वायर, क्या है, दो एन स्क्वायर माइनस का दस एन, है ना। तो इसको क्या करना है, तोड़ना है, गुणनखंड दो गुने एन गुने एन हो जाएगा ना, दो एन एन यानी कि दो एन स्क्वायर माइनस है तो माइनस दो पंचे दस गुने एन। अब इस माइनस चिन्ह के इस तरफ और इस तरफ ऐसा क्या है कि दोनों तरफ है, तो आप कहेंगे सर दो है दोनों तरफ और एक एन है जो दोनों तरफ है, है ना। तो यही दो एन जो है ये क्या होगा, कॉमन होगा, तो इसमें क्या बच जाएगा, इसमें बचेगा एन और इसमें क्या बचेगा, पाँच। समझ में आ गया होगा। चलिए तो यहाँ दो एन कॉमन लेंगे तो इसमें क्या बचेगा, एन बचेगा, इसमें पाँच बचेगा, ठीक। यहाँ देखिए, यहाँ नौ से ए भी कट रहा है और नौ से ए भी कट रहा है, है ना। जैसे अभी हमने आपको बताया है इसी तरीके से आप यहाँ भी कॉमन लेंगे, ठीक है। तो यहाँ नौ कॉमन ले लेंगे तो इसमें क्या बचेगा, एन माइनस नौ पचे पैंतालीस बराबर शून्य। आपको यहाँ ध्यान ये देना है कि अंदर का जो संख्या है दोनों तरफ बराबर होना चाहिए, तभी आपका सवाल सही बन रहा है, अन्यथा आपका सवाल गलत बन रहा है। ओके, चलिए अब बाहर वाले को एक साथ कर लेते हैं। तो दो एन प्लस का नौ और एन माइनस पाँच बराबर शून्य, इस दोनों में से किसी एक को लिखना है, ठीक। अब यहाँ दो एन प्लस का नौ बराबर शून्य करेंगे और एन माइनस पाँच बराबर शून्य करेंगे, तो दो एन प्लस का नौ है बराबर के उस तरफ जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस का नौ, इसलिए एन बराबर माइनस नौ ऊपर चला जाएगा और जो अंक गुना में रहता है, यहाँ दो है गुना में, ये आ जाएगा नीचे, और यहाँ एन बराबर माइनस पाँच जब बराबर के बाद करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस का पाँच हो जाएगा, ठीक। चलिए अब आपको यहाँ ध्यान ये देना है कि क्या एन का मान माइनस में हो सकता है, तो आप कहेंगे कि सर एन का मान तो माइनस में होता ही नहीं है, ठीक है, एक होगा, दो होगा, तीन होगा, चार होगा, पाँच होगा, कुछ भी होगा, लेकिन वो क्या होगा, प्लस में ही होगा, ठीक। तो यहाँ एन का मान माइनस में नहीं हो सकता है। यहाँ आप चाहें तो लिख सकते हैं चूँकि यह क्या है, ऋणात्मक है, ऋणात्मक है, इसलिए यह एन का मान, एन का मान नहीं हो सकता, नहीं हो सकता है, ठीक है। तो एन का मान क्या होगा, एन का मान हो जाएगा पाँच और यही हो जाएगा इसका आंसर, ठीक। अब हमें क्या ज्ञात करना था, तो अब हमें ज्ञात करना था ए एन का मान, है ना। चलिए ए एन का मान ज्ञात कर लेते हैं। तो ए एन बराबर क्या होता है, ए प्लस एन माइनस एक गुने डी, यही होता है ना। तो ए का मान कितना था, दो, प्लस है तो प्लस, एन का मान कितना निकल कर आया, पाँच, माइनस है तो माइनस एक गुने डी का मान कितना था, आठ, ठीक। तो दो प्लस पाँच में से एक माइनस करेंगे क्या आएगा, चार, चार आठे बत्तीस, कितना होगा, बत्तीस, बत्तीस और दो चौंतीस, ठीक है। यही क्या हो जाएगा, ए एन का मान आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और भाग संख्या सात को देखते हैं।
हल भाग संख्या सात है, क्या दिया है? ए बराबर आठ, ए एन बराबर है बासठ, एस एन दिया है कितना? दो सौ दस। क्या निकालना है? एन का मान और डी का मान, ठीक है ना, ये चीज़ निकालना है। तो हमने आपको बताया था कि जब ए एन और एस एन दोनों दिया हुआ रहे तो दोनों में से किसी एक पर आप आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, एस एन का फार्मूला लगाएंगे और आगे बढ़ेंगे। एस एन बराबर, और जब ए एन भी पता हो तो छोटा वाला फार्मूला लगा लीजिए, है ना। तो एन बटा दो into A plus A N बराबर कितना दिया है, दो सौ दस दिया है, ठीक। एन का मान हमें नहीं पता है, यही तो निकालना है। तो एन बटा दो इंटू ए का मान कितना है, आठ प्लस ए एन का मान कितना है, बासठ बराबर में दो सौ दस, ठीक। तो एन बटा दो गुने बासठ और आठ क्या हो जाएगा, सत्तर बराबर दो सौ दस। दो से काटेंगे तो पैंतीस बार में कट जाएगा, पैंतीस दूनी सत्तर, ठीक। इसलिए एन बराबर तो दो सौ दस ऊपर चला जाएगा और पैंतीस आ जाएगा नीचे में, ठीक। काटेंगे तो छः बार में पूरा पूरा कट जाएगा, यानी कि एन बराबर कितना आया, छः आया, और यही हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, डी का मान। तो डी का मान निकालने के लिए ए एन के फार्मूला पर आगे बढ़ेंगे। तो ए एन बराबर क्या होता है, ए प्लस एन माइनस एक गुने डी। ये कितना दिया है, तो ए दिया है बासठ। ए का मान कितना है, आठ प्लस एन का मान कितना आया, छः माइनस का एक गुने डी का मान नहीं पता है, बराबर में बासठ। तो आठ प्लस छः में से एक घटाएंगे क्या आएगा, पाँच। पाँच से डी में गुना करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच डी बराबर में बासठ। तो पाँच डी बराबर करें तो बासठ पहले लिखेंगे और प्लस का आठ जब इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का आठ। तो पाँच डी बराबर बासठ में से आठ घटाएंगे तो कितना आएगा, चौवन। कितना आएगा, चौवन आएगा। इसलिए डी बराबर चौवन ऊपर चला जाएगा और ए पाँच जो गुना में है ए आ जाएगा नीचे में, ठीक है। यानी डी का मान कितना आया, चौवन बटा पाँच, और यही हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और भाग संख्या आठ को देखते हैं।
हल भाग संख्या आठ में क्या दिया है, ए एन बराबर चार, ए एन बराबर चार, डी बराबर दो, एस एन का मान कितना है, माइनस का चौदह, एस एन बराबर है माइनस का चौदह। क्या निकालना है, एन का मान और ए का मान। ठीक, अब देखिए यहाँ ए एन दिया गया है और एस एन भी दिया गया है, तो हमने आपको बताया था दोनों में से किसी एक पर भी आप आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ ए एन पर आगे बढ़ते हैं। ओके, तो ए एन बराबर क्या होता है इसका formula, A plus N minus एक गुने डी। कितना दिया गया है, ए दिया गया है चार। ठीक है, तो ए का मान तो हमें नहीं पता है, तो ए प्लस एन का मान भी नहीं पता है, तो एन माइनस एक गुने डी का मान कितना है, दो बराबर चार। अब देखिए तो ए प्लस दो से इस दोनों में गुना करेंगे, दो से एन में गुना करेंगे, क्या हो जाएगा, दो एन माइनस दो एकम दो बराबर चार। अब ए प्लस दो एन बराबर चार और माइनस दो जब इधर आएगा तो ये हो जाएगा प्लस का दो हो जाएगा ना। तो ए प्लस दो एन बराबर कितना, छः, इसलिए ए बराबर करे तो छः को पहले लिखेंगे और प्लस का दो एन है जब इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का दो एन। ठीक, फिलहाल के लिए इसको समीकरण एक मान लेते हैं। ठीक है, अब चलिए एस एन पर चलते हैं। तो एस एन बराबर क्या होता है, तो एन बटा दो इंटू दो ए प्लस एन माइनस एक गुने डी। ठीक है, ये कितना दिया है, तो ये दिया है माइनस का चौदह। ठीक है, अब एन तो हमें नहीं पता है, तो इसके जगह पर लिखेंगे एन ही बटा में दो, दो गुने ए का मान। देखिए यहाँ ए का मान कितना निकला है, छः माइनस दो एन निकला है ना, तो इस मान को ए के जगह पर रखेंगे, कितना है, छः माइनस दो एन, प्लस है तो प्लस एन माइनस एक गुने डी का मान कितना था, डी का मान था दो। ठीक, तो यहाँ डी के जगह पर क्या लिखेंगे, दो बराबर कितना, तो माइनस का चौदह। अब एन बटा दो दो से इसमें गुना होगा, छः दूनी बारह माइनस दो एन में दो से गुना करेंगे तो दो दूनी चार एन, प्लस है तो प्लस, दो से इसमें गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा दो एन माइनस दो एकम दो बराबर माइनस का चौदह। ठीक, इसके बाद देखिए एन बटा में दो, अंक का काम अंक के साथ करेंगे और एन वाले का काम एन वाले के साथ करेंगे। तो बारह में से दो घटाएंगे तो कितना आएगा दस आएगा ना। माइनस का चार एन है और प्लस का दो एन है, जब इसमें से इसको घटा दें या इसमें से इसको घटा दें, आप कुछ भी कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, बड़े वाले में से छोटे वाले को घटा देना है। चार में से दो घटाएंगे क्या आएगा दो एन आएगा ना, और बड़े वाले में माइनस लगा हुआ इसलिए माइनस लगा देंगे, तो ये हो जाएगा माइनस का दो एन बराबर माइनस का चौदह। ठीक, अब क्या करना है, अब देखिए यहाँ चाहे तो दो कॉमन लेकर इसको कैंसिल कर सकते हैं, ठीक, नहीं तो आप डायरेक्ट ऐसे कर लीजिए, दो से इसमें गुना कर लेंगे, ठीक है, बराबर के बाद वाले में, तो ये हो जाएगा दस एन, क्या हो जाएगा दस एन माइनस का दो एन स्क्वायर हो जाएगा बराबर चौदह दूनी अट्ठाईस, यानी माइनस का अट्ठाईस। ठीक, अब इसको पहले लिखेंगे, माइनस का दो एन स्क्वायर प्लस का दस एन और बराबर के बाद में जो संख्या है बराबर से पहले आएगा तो क्या हो जाएगा, इसका चिन्ह बदल जाएगा, माइनस है तो ये हो जाएगा प्लस में, प्लस का अट्ठाईस बराबर शून्य हो जाएगा। ठीक, अब देखिए यहाँ दो से ये भी कट रहा है, दो से ये भी कट रहा है और दो से ये भी कट रहा है, कट रहा है ना, तो यहाँ चाहे तो आप दो कॉमन ले सकते हैं। ठीक है, माइनस लगा हुआ रहता है तो माइनस के साथ कॉमन लेते हैं, तो ये हो जाएगा माइनस दो कॉमन लेने पर इसे बचेगा एन स्क्वायर। ठीक है, जब माइनस कॉमन लेते हैं तो अंदर का चिन्ह बदल जाता है, प्लस वाला माइनस में हो जाएगा और माइनस वाला प्लस में हो जाएगा। ठीक है, दो पंचे दस, ठीक, तो प्लस के जगह पर क्या हो जाएगा माइनस दो पंचे दस एन, ठीक है, प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस चौदह दूनी अट्ठाईस बराबर शून्य। ठीक, तो एन स्क्वायर माइनस का पाँच एन माइनस का चौदह, ठीक, बराबर शून्य ऊपर चला जाएगा। ठीक, और ए जो है ये क्या है गुना में है तो ए आ जाएगा नीचे, ऊपर शून्य रहता है और नीचे कोई भी अंक रहता है तो फाइनल जो इसका आंसर होता है क्या होता है शून्य ही होता है। ठीक, तो ये आ जाएगा हमारे पास समीकरण एन स्क्वायर माइनस का पाँच एन माइनस का चौदह बराबर शून्य। अब क्या करना है, इसका गुणनखंड करना है, ठीक है ना। तो गुणनखंड कैसे करेंगे, तो इसके साथ कोई अंक नहीं है तो यहाँ एक मान लेंगे। ठीक, चौदह से इस एक में गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा चौदह, और इसके बाद इसका क्या करेंगे गुणनखंड करेंगे। चलिए रफ कार्ड इधर कर लेते हैं।
तो चौदह का क्या करना है, गुणनखंड करना है, दो से दो सत्ते चौदह, ठीक। यहाँ क्या लाना था हमें, बीच में पाँच लाना था, है ना। तो सात में से यदि हम दो को घटा दें तो क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक। लेकिन क्या लाना है, माइनस का पाँच, तो इसको माइनस में कर लेंगे, इसको प्लस में कर देंगे तो ये आ जाएगा माइनस का पाँच, क्लियर है। और गुणा करेंगे तो सात दूना चौदह भी हो जाता है, तो ये हो जाएगा एन स्क्वायर जैसे है वैसे ही, माइनस का सात एन प्लस का दो एन माइनस का चौदह बराबर शून्य। अब आ गया एक दो तीन चार, दो को अलग कर लेंगे, दो को अलग कर लेंगे, अब कॉमन लेंगे तो इसमें एन कॉमन लेंगे तो इसमें बचेगा एक एन माइनस का सात, इसमें दो कॉमन लेंगे तो इसमें बचेगा एन दो सत्ते चौदह बराबर शून्य, ठीक। यानी कि एन प्लस दो बराबर शून्य, बाहर वाले के साथ शून्य लगा देंगे और एक बार अंदर वाले के साथ, तो एन माइनस सात बराबर शून्य, ठीक। तो एन बराबर क्या हो जाएगा, प्लस दो है, जब बराबर के उस तरफ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का दो, और यहाँ एन बराबर माइनस का सात है, जब बराबर के उस तरफ जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस का सात, ठीक है। प्लस के आगे प्लस लिखना जरूरी नहीं है, लेकिन माइनस के आगे माइनस लिखना जरूरी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ एन का मान कभी भी माइनस में नहीं हो सकता, क्योंकि ये क्या है, ऋणात्मक है, और नंबर कभी भी ऋणात्मक नहीं होता है। जैसे कि एपी में होता है ना, एक, एक दो तीन चार इस तरीके से, है ना, तो वो माइनस में नहीं हो सकता, ठीक है। लिखेंगे चूँकि यह क्या है, ऋणात्मक है, ऋणात्मक है, इसलिए यह नहीं हो सकता, यह नहीं हो सकता है, ठीक है। तो एन का मान क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा, और यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हमें क्या ज्ञात करना था, तो अब हमें ज्ञात करना था ए का मान, ठीक। तो ए का मान ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ ए बराबर क्या था, तो छः माइनस दो एन था, ए बराबर छः माइनस दो एन था, है ना। तो लिखेंगे एन का मान समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, ठीक है। तो समीकरण एक क्या था, समीकरण एक था ए बराबर छः माइनस दो एन, क्या था, ए बराबर छः माइनस दो एन, यही था ना।
तो छः माइनस दो गुने एन का मान कितना है? सात, ठीक। तो छः माइनस सात दूना चौदह, ठीक। बड़े वाले में से छोटे वाले को घटा देंगे, चौदह में से छः गया, क्या बचेगा? आठ, और बड़े वाले में माइनस लगा हुआ है इसलिए यहाँ भी माइनस लगा देंगे, यानी कि ए का मान क्या आया? माइनस का आठ, और यही क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और भाग संख्या नौ को देखते हैं। हल नौवां भाग है ए बराबर तीन, एन बराबर आठ, एस का मान कितना है? एक सौ बिरानवे। क्या ज्ञात करना है? डी का मान, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ एस का मान दिया है एक सौ बिरानवे, तो इसी पर आगे बढ़ेंगे। तो एस बराबर क्या होता है? एन बटा में दो इंटू दो ए प्लस एन माइनस एक गुने डी, यही होता है ना। ये है एक सौ बिरानवे, ठीक है। तो एन का मान कितना है? आठ बटा में दो, दो गुने ए का मान कितना है? तीन प्लस एन, एन का मान क्या है? आठ माइनस का एक गुने डी का मान नहीं पता है, बराबर में एक सौ बिरानवे, ठीक है। दो से काटेंगे तो चार बार में कट जाएगा, तो यहाँ चार, तीन दूना छः, प्लस है तो प्लस, आठ में से एक माइनस करेंगे क्या होगा? सात, और डी से गुना करेंगे तो सात डी बराबर में एक सौ बिरानवे, ठीक। अब देखिए इस चार से अंदर के दोनों संख्या में गुना होगा, तो चार छक चौबीस प्लस चार सत्ते अट्ठाईस डी बराबर एक सौ बिरानवे, तो अट्ठाईस डी बराबर करें तो एक सौ बिरानवे और प्लस का चौबीस जब इधर आएगा तो ये हो जाएगा माइनस का चौबीस, तो अट्ठाईस डी बराबर बारह में से चार गया आठ, आठ में से दो गया छः, ये बचेगा एक, एक सौ अड़सठ। इसलिए डी बराबर तो एक सौ अड़सठ ऊपर चला जाएगा और अट्ठाईस आ जाएगा नीचे में, ठीक है। अगर हम एक सौ अड़सठ में अट्ठाईस से भाग दें या काटें तो छः बार में पूरा पूरा कट जाता है, यानी डी का मान कितना आया? तो ए आया छः, और यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और भाग संख्या दस को देखते हैं। तो भाग संख्या दस है एल बराबर अट्ठाईस, एस बराबर एक सौ चौवालीस और कुल नौ पद हैं, यानी कि एन का मान क्या है? नौ है। हमें क्या ज्ञात करना है? ए का मान ज्ञात करना है, ठीक है। चलिए पहले सवाल को लिख लेते हैं। तो लिखेंगे हल भाग संख्या दस में क्या है, एल बराबर अट्ठाईस, एल बराबर क्या दिया है, अट्ठाईस दिया है। इसके बाद एस बराबर एक सौ चवालीस, एस बराबर एक सौ चवालीस, ठीक है। कुल पद कितने हैं, नौ, यानी कि एन का मान क्या है, नौ। तो यहाँ लिख सकते हैं एन बराबर नौ। हमें क्या निकालना है, ए का मान निकालना है, ठीक है, यानी कि ए बराबर कितना होगा, ए ज्ञात करना है, ठीक। चलिए, तो एक फार्मूला हमने आपको बताया था, एस बराबर एन बटा दो इंटू ए प्लस एल, ठीक है। एल क्या होता है, ए एन के बराबर होता है, यानी कि अंतिम पद होता है, ठीक है। ये कितना दिया गया है यहाँ, एक सौ चवालीस दिया गया है, है ना। तो एन बराबर कितना है, नौ, तो एन के जगह पर क्या होगा, नौ होगा, बटा में दो इंटू ए का मान नहीं पता है, ए एल का मान कितना है, अट्ठाईस, बराबर में एक सौ चवालीस, ठीक। अब क्या करेंगे, देखिए यहाँ इसमें यदि दो होता या चार होता तो यहाँ दो कॉमन लेकर के इसको काट सकते थे, ठीक, लेकिन यहाँ तो ऐसी बात नहीं है। तो इस नौ से इसमें गुना हो जाएगा, क्योंकि ए क्या है, ऊपर का अंक है, है ना। इसके नीचे यदि हम एक मान ले तो ए ऊपर चला जाएगा, तो नौ से गुना इसमें हो जाएगा और इस दो से गुना होगा बराबर के बाद वाले में, यानी कि एक सौ चवालीस में, ठीक है। क्या हो जाएगा ये, नौ ए प्लस अट्ठाईस में नौ से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दो सौ बावन, ठीक है। नौ अठे बहत्तर का दो हासिल सात, नौ दूना अठारह और सात क्या हो जाएगा पच्चीस, दो सौ बावन हो गया, बराबर एक सौ चवालीस में दो से गुना करेंगे तो दो चौके आठ, दो चौके आठ और दो एकम दो, दो सौ अट्ठासी। तो नौ ए बराबर दो सौ अट्ठासी पहले लिखेंगे और प्लस का दो सौ बावन है, जब इस तरफ आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस का दो सौ बावन। तो नौ ए बराबर देखिए आठ में से दो गया छः, आठ में से पाँच गया तीन और दो में से दो गया तो कैंसिल, ठीक। इसलिए ए बराबर छत्तीस ऊपर चला जाएगा और नौ नीचे आ जाएगा, काटेंगे तो नौ चौके छत्तीस, यानी कि ए का मान क्या आया चार, ए बराबर चार आया और यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट का जवाब देने का। और दोस्तों हमने पिछले साल तक पूरे सिलेबस को कंप्लीट कर रखा है, जिसका अलग-अलग प्रश्नावली के हिसाब से प्लेलिस्ट बना हुआ है और उस प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर प्लेलिस्ट में दिया गया हुआ है। आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हो, नहीं तो डायरेक्ट प्लेलिस्ट से भी देख सकते हो। तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।